हैं कि आखिर उत्तर प्रदेश की राजनीति कैसी है। उत्तर प्रदेश की राजनीति या उत्तर प्रदेश में राजनीति, चाहे उत्तर से हो या पूरब से हो या पश्चिम से हो या दक्षिण से हो, आ, इस बात पर चर्चा करने के बाद निष्कर्ष यही निकलता है कि उत्तर प्रदेश की राजनीति कई लोगों के लिए या उत्तर प्रदेश कई लोगों के लिए राजनीति की प्रयोगशाला है। यहां पर कभी भी कुछ भी हो सकता है। कुछ दिनों पहले तक हम जिस तरह से उत्तर प्रदेश विधानसभा चुनाव के नतीजे आने के बाद उत्तर प्रदेश में विपक्ष की मजबूती के चर्चे कर रहे थे, हम ये कह रहे थे कि इस बार सरकार को काफी कुछ समस्या हो सकती है सरकार चलाने में, क्योंकि उनके सामने जो विपक्षी दल है वो काफी मजबूत है। विपक्षी दल यानी विपक्ष का गठबंधन, समाजवादी पार्टी का गठबंधन, जो करीब सवा सौ सीटें जीत करके उत्तर प्रदेश में सरकार के लिए समस्या खड़ी करते हुए नजर आ सकता था। था इसलिए क्योंकि अब ये समस्या उनके लिए खुद हो चुकी है, ये गठबंधन। लगातार पहले शिवपाल सिंह यादव, फिर आजम खान और अब फिर शिवपाल सिंह यादव। जिस तरह से समाजवादी पार्टी ने अपने विधायकों की बैठक में शिवपाल सिंह यादव को नहीं बुलाया, शिवपाल सिंह यादव की नाराजगी दिखाई दी, एक बार फिर से चाचा भतीजा के बीच एक लंबी कश्मकश दिखाई दी और ये जो मनमुटाव की खाई है ये और गहरी होती गई। उसका खामियाजा अब ये हो चुका है कि अब दोनों तरफ से लगातार वार प्रहार किए जा रहे हैं। पहले शिवपाल सिंह यादव जो काफी नाराज हुए, उन्होंने मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ से मुलाकात की, अटकलें लगने लगी कि उनका बीजेपी से कुछ मामला ठीक चल रहा है और वो बहुत जल्द समाजवादी पार्टी से अलग भी हो सकते हैं। हालांकि तारीख निर्धारित हुई थी 19 तारीख, ऐसा जो खबरें चल रही थी उसके अनुसार बताया जा रहा था कि 19 अप्रैल को शिवपाल सिंह यादव कोई बड़ा कदम उठा सकते हैं, लेकिन 19 अप्रैल बीत गई, शिवपाल सिंह यादव ने कोई भी बड़ा कदम नहीं उठाया। सवाल पूछने पे हमेशा इसी बात को कहा कि समय आने पर मैं सब कुछ बता दूंगा जो भी कुछ होना है। उसके बाद अखिलेश यादव भी सामने आए, अखिलेश यादव से पूछा गया और अखिलेश यादव ने साफ तौर पर इस बात को कहा है कि जो भी बीजेपी के संपर्क में है वो समाजवादी पार्टी में नहीं हो सकता। और सबसे अहम चीज यह है कि इस बयान में किसी भी नेता का नाम नहीं लिया गया था, लेकिन प्रतिक्रिया सबसे पहले शिवपाल सिंह यादव की ही आई। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि अगर अखिलेश यादव को ऐसा लगता है तो वो विधानमंडल दल से मुझे बाहर कर सकते हैं, वो मुझे क्यों नहीं कर रहे हैं। और फिर उन्होंने इस बात को कहा कि समय आने पर मैं सब कुछ बता दूंगा कि मुझे आगे क्या करना है। ये तो बात हो गई चाचा और भतीजे की लड़ाई की, लेकिन इन सबके बीच में एक तीसरा ट्रायंगल आ गया है और वो है आजम खान का। लगातार आजम खान और आजम खान का जो कुनबा है वो समाजवादी पार्टी और अखिलेश यादव से काफी नाराज दिखाई दे रहा था और दे रहा है।
पहले फजाहत हुसैन जो कि मीडिया प्रभारी हैं आजम खान के, उनकी तरफ से जो बयान आया कि आखिर आजम खान को तवज्जो क्यों नहीं दी जा रही है, क्यों आजम खान को नेता प्रतिपक्ष नहीं बनाया गया, क्यों आजम खान जब से जेल में है अखिलेश यादव उनसे मुलाकात करने नहीं आए, क्या मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने जो बात कही थी कि आजम खान को अखिलेश यादव जेल से नहीं निकलना देना चाहते हैं, ये बात सच है? कई सारे सवाल जो थे वो फजाहत हुसैन ने खड़े किए थे। और अहम बात यह है कि इन सवालों पर किसी भी प्रकार से कोई भी काउंटर आजम परिवार से नहीं आया था। तो यह बात साफ साबित हो गई कि कहीं ना कहीं आजम खान का जो परिवार है, आजम खान का जो कुनबा है, वो काफी नुकसान झेलने के बाद नाराज दिखाई दे रहा है। और नुकसान भी राजनीति का नुकसान, नुकसान आजम खान के स्वास्थ्य का नुकसान, नुकसान आजम खान के लंबे समय से जेल में रहने का। और उसी चीज को देखते हुए जयंत चौधरी भी आजम खान से, उनके परिवार से मिलने के लिए गए थे। आजम परिवार से उनकी मुलाकात हुई थी। और आज शिवपाल सिंह यादव ने कल जब उन्होंने अखिलेश यादव के बयान पर पलटवार किया था, उसके बाद ही उन्होंने कह दिया था कि मैं बहुत जल्दी आजम खान से मुलाकात करूंगा, आजम भाई से मुलाकात करूंगा। और आज उन्होंने सीतापुर जेल जाकर के आजम खान से मुलाकात कर ली। लेकिन सारे वाक्यों के बीच में और शायद पहली बार ऐसा हुआ है कि शिवपाल सिंह यादव ने मुलायम सिंह के ऊपर, यानी अपने बड़े भाई के ऊपर कई सारे सवाल खड़े कर दिए। आज तक ऐसा हुआ नहीं था। शिवपाल सिंह यादव अपने भतीजे से नाराज दिखाई दिए थे, लेकिन मुलायम सिंह यादव से वो कभी भी नाराज नहीं दिखाई दिए थे। लेकिन आज जिस तरह से शिवपाल सिंह यादव ने बयान दिए हैं, उसमें साफ तौर पर ये चीजें निकल कर सामने आई हैं कि शिवपाल यादव मुलायम सिंह यादव से भी काफी सवाल पूछ रहे हैं आजम खान को लेकर के। उन्होंने ये कहा है कि नेताजी चाहते तो आजम के मामले पर समाजवादी पार्टी सड़क पर उतर के प्रदर्शन कर सकती थी। नेताजी चाहते तो लोकसभा में सवाल पूछ सकते थे। नेताजी चाहते तो बहुत कुछ हो सकता था, लेकिन हुआ नहीं। तो आखिर ऐसा क्या हो गया कि पहले भतीजे से नाराजगी और अब बड़े भाई से भी नाराजगी? उत्तर प्रदेश के सबसे बड़े राजनीतिक परिवार के बीच में आखिर ये क्या हो रहा है? उत्तर प्रदेश में सबसे बड़े गठबंधन विपक्षी दल के बीच में ये क्या हो रहा है? लगातार ये अटकलें लगाई जा रही हैं कि शिवपाल सिंह यादव कुछ नया करने वाले हैं उत्तर प्रदेश की राजनीति में। वो लगातार इस बात को कह रहे हैं कि बहुत जल्द कुछ चीजें खुलकर आएंगी और वो सबको पता चल जाएंगी, समय आने दीजिए। तो वो समय का इंतजार जो सब कर रहे हैं, आखिर उस समय पर क्या होने वाला है? आखिर ये जो खाई है ये पटने का नाम क्यों नहीं ले रही है? आखिर इस गठबंधन के बाकी दल इस खाई को पाटने का काम क्यों नहीं कर रहे हैं? और अब आगे की क्या रणनीति होगी शिवपाल सिंह यादव की?
और आजम खान की। फिलहाल आप शिवपाल जी का आज ये का ये बयान सुनिए और उसके बाद मैं इस डिबेट को शुरू करूंगा, क्योंकि आज की चर्चा बहुत ही अहम है। उत्तर प्रदेश के प्रमुख विपक्षी दल के लिए है, उत्तर प्रदेश के उस परिवार के लिए है जिसने एक लंबे समय तक उत्तर प्रदेश में सरकार चलाई है और अब वो परिवार अलग हो रहा है, जिससे कहीं ना कहीं उत्तर प्रदेश का सबसे प्रमुख विपक्षी दल है वो टूटते हुए नजर आ रहा है। बयान सुनिए, फिर मैं डिबेट को शुरू करता हूं।
छोटे छोटे मुकदमे, झूठे मुकदमे, इतने झूठे मुकदमे, अब केवल एक मुकदमा बचा,
आप
एक मुकदमा बचा है केवल। छह महीना हो गई, बहस हो गई, सब कुछ हो गई, सब हो गई है।
बात आपकी हुई, आपके साथ जा रहे हैं आपकी बात।
देखिए, अब हम तो साथ हैं ही, आजम भाई के साथ हैं, आजम हमारे साथ हैं, हम उनके साथ हैं।
आजम खान समाजवादी पार्टी छोड़ रहे हैं।
ऐसा तो कोई सवाल है नहीं अभी, अभी पहले जेल से बाहर आने दो और फिर ये सब फैसले उचित समय जब आएगा तब आपको पता लग जाएगा क्या फैसला लेंगे क्या नहीं लेंगे।
तो इस मुद्दे पर चर्चा करने के लिए हमारे साथ जो मैं।